गुणवत्ता के साथ जिस किसी ने भी समझौता किया है, ऐसे किसी भी दोषी को बख्शा नहीं जाएगा।
बिहार में पिछले पंद्रह दिनों में ही ग्यारह पुल ढह गए हैं। इसे लेकर राजनीतिक बयानबाजी चरम पर है। विपक्ष के नेता Tejashwi yadav डबल इंजन की सरकार की विफलता की ओर इशारा कर रहे हैं तो सत्ताधारी दल भी पुराना इतिहास याद दिला रहे हैं। ताजा कड़ी में केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान ने प्रदेश के पूर्व डिप्टी सीएम रहे तेजस्वी को भरोसा दिलाया है कि दोषी को छोड़ा नहीं जाएगा। पटना में केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान ने शुक्रवार को एक सवाल के जवाब में कहा, जो लोग ये कह रहे हैं कि एनडीए सरकार लूटने में लगी है, उनसे पूछना चाहूंगा कि ये निर्माण कार्य किसके समय में हुआ? निर्माण उसी समय हुआ है जिस समय लोग भी सरकार में थे, यानी कि वो राजद पार्टी की यहाँ पर बात कर रहे थे।
चिराग जी, बिहार में कई पुल गिरे, उसको लेकर सियासत हो रहे, विपक्ष के नेता कर रहे हैं कि लोग लूटने में लगे हुए हैं।
भाई, जो लोग बोल रहे हैं कि लूटने में लगे हुए हैं, ये पुल का निर्माण या निर्माण कार्य किसके दौरान शुरू हुआ भाई?
अरे आइए ना, नीचे कीजिए, देखिए देखिए आप फूल
यही लोग तो उस वक्त सत्ता में थे ना, जिनके समय पर ये पुल बना।
अरे नीचे रखिए ना प्रभात भैया, नहीं आएगा लोगो आपका। देखिए,
आज एनडीए की सरकार आई है, आते ही पुल का निर्माण हो गया, ऐसा तो नहीं है। बहरहाल हम लोग आरोप प्रत्यारोप में भी हम लोग नहीं जा रहे। हम लोग इस बात को सुनिश्चित करने की जिम्मेदारी ले रहे हैं कि जिस किसी ने भी भ्रष्टाचार की वजह से गुणवत्ता के साथ जिस किसी ने भी समझौता किया है, ऐसे किसी भी दोषी को बख्शा नहीं जाएगा। भविष्य में भी इस बात को सुनिश्चित किया जाएगा कि निर्माण कार्यों में गुणवत्ता से किसी तरीके का कोई भी समझौता ना हो।
भैया तो आपका लोगो है जो चिराग पासवान जी विपक्ष के नेता कह रहे हैं कि सरकार जल्दी गिरने वाली है।
भाई, सरकार की चिंता विपक्ष ना करे, केंद्र की बात हो, राज्य की बात, दोनों जगह एनडीए की मजबूत और स्थिर सरकार है।
भैया तो आप ही का लोगो सबको डिस्टर्ब हो रहा है, कर रहे हैं लोगो नीचे दबा ही नहीं रहे हैं, देखिए मुंह पे आ रहा है।
दोनों जगह सरकार अपना कार्यकाल पूरा करेगी, इस बात का विश्वास दिलाता हूँ। चलो।
अब चिराग पासवान ने आगे क्या कहा दोषियों पर सख्त कार्रवाई को लेकर, ये भी जानते हैं। चिराग पासवान ने कहा कि वो आरोप प्रत्यारोप की सियासत से ऊपर उठकर काम कर रहे हैं और उनकी सरकार दोषियों के खिलाफ सख्त कदम उठाने की कोशिश में है। उन्होंने कहा कि हम लोग आरोप प्रत्यारोप पे नहीं जा रहे हैं, इस बात को सुनिश्चित करने की जिम्मेदारी ले रहे हैं कि जिसने भी ऐसा किया है उसे बख्शा नहीं जाएगा। जिस किसी ने भी भ्रष्टाचार की वजह से गुणवत्ता के साथ समझौता किया है, ऐसे में एक दोषी को चिन्हित कर उसके ऊपर कार्रवाई होगी। अब शिक्षा विभाग पर भी चिराग पासवान ने अपना बयान दिया है, इस पर वो क्या बोले ये भी जानिए। शिक्षा विभाग में भ्रष्टाचार और डीईओ को निलंबित करने के सवाल पर केंद्रीय मंत्री ने कहा कि जिस विभाग में भ्रष्टाचार हुआ है, मुख्यमंत्री जी कई बार इस बात को कह चुके हैं कि वह भ्रष्टाचार से समझौता नहीं करेंगे।
जिस तरह से किशनगंज की घटना सामने आई, तुरंत उसके ऊपर कार्रवाई भी हुई। करप्शन से कोई समझौता नहीं किया जाएगा। उन्होंने भ्रष्टाचार को लेकर जीरो टॉलरेंस की बात की। बोले, हमारी सरकार आने वाले दिनों में इस बात को सुनिश्चित करेगी कि जहां पर जो भी, भले वह निर्माण कार्य को लेकर हो या किसी भी तरीके का भ्रष्टाचार हो, अधिकारी हो या जो भी व्यक्ति, विरोध हो या कोई संगठन हो, उसके ऊपर कार्रवाई ही की जाएगी। वहीं अब तक बिहार में कितने पुल ध्वस्त हो चुके हैं, ये जानकारी भी आप तक पहुंचा देते हैं। दरअसल बता दें कि पिछले पंद्रह दिनों में ही बिहार में बारह पुल ढह गए हैं, जिसे लेकर विपक्ष हमलावर है। Tejashwi yadav लगातार इसे लेकर सोशल मीडिया पर एक्टिव है। शुक्रवार को उन्होंने मीडिया से बातचीत के दौरान राज्य सरकार पर तीखा हमला किया। बोले, पंद्रह दिन में बारह पुलों का गिरना कोई सामान्य घटना नहीं है, यह भ्रष्टाचार की पराकाष्ठा है। तेजस्वी ने आगे कहा, जिस दिन से nitishkumar सीएम बने हैं, सिर्फ अट्ठारह महीने को छोड़ दे तो पूरे समय ग्रामीण कार्य विभाग जेडीयू के पास ही रहा है। बिहार में लगातार भ्रष्टाचार देखने को मिल रहा है, वहीं बिहार में लगातार अपराध की घटनाएं भी थमने का नाम नहीं ले रही हैं। तो अब आपका क्या कहना है चिराग पासवान और Tejashwi yadav के बयान पर, और किसके बयान से आप सहमत हैं? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।